आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं पीएनबी बैंक के बारे में। यहाँ देखेंगे कि आज इस स्टॉक में मोर देन फोर परसेंट का तेजी दिखा है और इस तेजी के पीछे का कारण रहा है कि पीएसयू बैंक आउट परफॉर्मिंग रहा है। पिछले वन मंथ में 23 परसेंट, सिक्स मंथ, थ्री मंथ में 52 परसेंट और सिक्स मंथ में 64 परसेंट के बाद यहाँ वीकली टर्म में भी देखेंगे तो स्टॉक ने 15 परसेंट तक के रिटर्न्स दिए हैं। टेक्निकली व्यू काफ़ी विजिबल अपट्रेंड में है। यहाँ डिलीवरी भी देखेंगे तो 30 परसेंट के आसपास का कंटिन्यूस डिलीवरी दिख रहा है और यहाँ देखेंगे कि इवन जो हायर प्राइस है वहाँ भी बाइंग दिलचस्पी लोगों की दिख रही है, जिसके कारण ये ट्रेंड कंटिन्यू है। इसी बीच में जो इमके ग्लोबल है, पता नहीं ये कैसा कंपनी है, ये सभी कंपनी को डाउनग्रेड कर रहा है और इसके टारगेट थर्टी के दिए हैं। अब ये पाँच दस बीस साल में कभी ना कभी कोरोना जैसे करेक्शन आएगा, इसके टारगेट थर्टी होंगे, फिर ये बोलेगा कि हमारा टारगेट अचीव हो गया है। तो इसके टारगेट से बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। ये लोग ऐसे ही पत भ्रमक टारगेट देते हैं। इनका जो भी बाइंग होता है, अभी हमने देखा था मॉर्गन स्टैनली का नाइका में 153 करोड़ की बाइंग थी, उसने टारगेट 320 दे दिया और इनके ग्लोबल इसका टारगेट 30 दे दिया। तो इसके पीछे भी इन सबों का बड़ा खेल होता है, तो उसको समझने की ज़रूरत नहीं है। आप टेक्निकली देखेंगे और एज ऑफ now technically अगर देखें तो ये स्टॉक 2020 से 2022 के लास्ट तक, यानी देखेंगे तो वन, टू और थ्री, लास्ट थ्री ईयर से ये स्टॉक कंसोलिडेट है। और जब थ्री ईयर को ये स्टॉक कंसोलिडेट करता है, उसको ब्रेकआउट करता है, तो जो 40 परसेंट के रिटर्न यहाँ बेस से आपको देखने को मिला, अगेन उसको 40 परसेंट ऊपर रखेंगे और 70 प्लस तक के लेवल इजली इस स्टॉक में नेक्स्ट थ्री टू सिक्स मंथ में दिखने वाला है। तो आप अपना टारगेट जरूर बताएं कि आपको एमके ग्लोबल को के टारगेट को लेकर के आपका क्या प्रतिक्रियाएं हैं।